दिल्ली शहर के ताहिरपुर गाउं में राखी अपने गरीब पिता रामदीन और माता जानकी के साथ रहती थी राखी की उम्र बीस साल थी लेकिन उसका कट साथ साल की बच्ची जितना था दरसल वो एक बॉनी थी राखी दिल्ली युनिवर्सिटी से बीट की पढ़ाई कर रहे थी कॉलेज खत्म होने के बाद वो घरा कर बच्चों को ट्यूशन भी पढ़ाती जिससे वो अपना पढ़ाई का खर्चा निकाल पाती उसके बॉनी पन की वज़ा से सब उसका खूब मजाग उडाते ए बच्ची जा अपने प्ले स्कूल में जा यहां आने की अभी तेरी उम्र नहीं है बॉनी कहीं की सभी इसी तरह राखी का मजाग उडाते थे लेकिन वो अपनी पढ़ाई पर ही ध्यान देती है और अच्छे नंबरों से B8 के डिक्री हासल कर लेती है कुछ दिन बाद वो एक स्कूल में जॉब के लिए इंटर्व्यू देने जाती है ए छोड़ी बिच्ची तू यहां क्या कर रही है जा जाकर अपनी क्लास में बैट आप गलत समझ रहे हैं सर मैं तो यहां इंटर्व्यू के लिए आई हूँ मेरा नाम राकी है ओ अच्छा अच्छा सर ने बताया था आपके बारे में आईए मैं आपको प्रिंसिपल के कैबिन तक ले चलता हूँ प्रिंसिपल उसका इंटर्व्यू लेते हैं जहां उसका सलेक्शन हो जाता है राकी खुशी-खुशी घर आती है और अपने मा बाबा को बताती है मा बाबा मुझे एक स्कूल में नौकरी मिल गई है अब मैं स्कूल में जाकर बच्चों को पढ़ाऊंगी हमारी गरीबी अब दूर हो जाएगी बाबा हाँ मेरी बच्ची मैं जानता था तू जरूर एक दिन हमारा सर गर्व से उंचा करेगी राकी अगले दिन से स्कूल में बच्चों को पढ़ाने जाती है जहां स्कूल की टीचर उसे देख कर कहती है क्या यार सुधा मैडम अब क्या बच्चे भी स्कूल में पढ़ाएंगे अरे धीरे बोल ये बॉनी तो नई मैडम है राकी अपनी क्लास में जाती है तो बच्चे उसे देख कर कहते है ए लड़की जा अपनी क्लास में जा तू तो हमारी क्लास की नहीं लगती और ये क्या तूने युनिफॉर्म क्यों नहीं पहनी लगता है आज इसका बर्थडे है इसलिए युनिफॉर्म पहन के नहीं आई देखो तो इसके पास बैग भी है वो सकता है इसमें टॉफिया हो अच्छा लाला जल्दी दे फिर तो हमें टॉफिया तभी क्लास में प्रिंसिपल सर आजाते है ये सब क्या हो रहा है बच्चों अपनी क्लास टीचर के साथ ऐसे पेश आते है क्या हमारी क्लास टीचर पर अभी तो इसकी खुदी पढ़ने की उम्र है लगता है इसकी मम्मी ने बचपन में इन्हें बॉन वीटा नहीं पिलाया सर इन मैडम को ब्लैक बूर्ट तक पहुँचने के लिए तो सेड़ी की जरुरत होगी न बच्चों मैडम की सिर्फ हाइट ही कम है लेकिन इनका दिमाग चाचा जौधरी जैसा तेज है मैडम आज से ये आपकी क्लास है ये कहकर प्रिंसिपल वहाँ से चले जाते हैं राखी कुर्जी पर बैट कर बच्चों को पढ़ाने लगती है मैडम आप तो हमें दिखाई ही नहीं दे रहीं ऐसा लग रहा है जैसे टेबल के निचे कोई टेप रिकॉर्डर बज रहा है बच्चपन से लेकर बड़े होने तक अपना मजाग बनता देख राखी को बहुत गुस्सा आता है अब उसके बरदाश्ट की सीमा पार हो चुकी थी बच्चपन से आज तक बस यही सोचती रही कि कुछ बन जाओंगी तो लोग मेरे बॉनेपन का मजाग बनाना छोड़ देंगे लेकिन लगता है यह दुनिया ऐसे नहीं माने की हम इनके साथ जितना भला बन कर रहेंगे उतना ही यह दबाती चाहेगी इसके बाद राखी का एक अलग ही रूप देखने को मिलता है वो अब बच्चों के साथ सक्ती से पेश आने लगी उसका मजाग उडाने पर वो बच्चों को डंडे से मारने लगी मेरा मजाग उडाएगा तु? हाँ? इधरा, इधरा आज तो तुझे अच्छे से सबक सिखाऊंगी नहीं मैडम, हम इछोड दीचे हम आज की बाद आपका मजाग नहीं उडाएंगे तुम लोगों के इतने कम मार्क्स अब तुम लोगों की सजा ये है कि जिन भी बच्चों के मार्कस आज कम आए हैं वो टॉयलेट एरिया साफ करेंगे अब राखी का अत्या चार बच्चों पर बढ़ते ही जा रहा था और उसके डर के मारे बच्चे किसी से कुछ कह भी नहीं पा रहे थे क्योंकि वो उन्हें फेल करने की धमकी देती थी फिर एक रोज प्रिंसिपल ने उसे बच्चों को मारते हुए देख लिया उन्होंने राखी को खूब डाट लगाई तब सब बच्चों ने प्रिंसिपल को सारी बात बताई प्रिंसिपल उसे नौकरी से निकालने की धमकी देते हैं फिर राखी को अपनी गलती का एहसास होता है और वो फूट फूट कर रोती है और रोते हुए कहती है तो मेरे साथ किसी ने कौन सा ठीक किया जब मैं सब के साथ अच्छे से रही तब भी तो सब ने मेरे बॉनेपन का मजाग उड़ाया बचपन से लेकर आज तक सब की बाते ही सुनती आई हूँ अब मेरा कट बॉना रह गया तो इसमें मेरी क्या गलती यहां आई तो यहां की टीचर्स और बच्चों ने मेरा मजाग उड़ाना शुरू कर दिया अरे मुझे भी तो बुरा लगता है कट छोटा है तो क्या हुआ हूँ तो मैं भी इनसान ही ना उसकी बाते सुनकर प्रिंसिपल टीचर के साथ साथ सब बच्चों की आँखों में आसु आ जाते हैं और सब उससे अपने किये की माफी मांगते हैं फिर सब ठीक हो जाता है अब कभी भी कोई उसका मजाग नहीं उड़ाता ना ही राखी अब कभी बच्चों पर अत्याचार करती और राखी सबी बच्चों को बहुत प्यार करती दीपक एक अनात लड़का था एक बड़े स्कूल में सफाई का काम करने वाले दीनु को वो एक कच्छरे के धेर के पास लावारिस हालत में मिला था दीनु ने शादी नहीं की थी उसने ही दीपक को पाल पोस कर बढ़ा किया दीनु ने स्कूल के प्रिंसिपल से सिफारिश करके दीपक को क्लास में सीट दिलबा दी ताकि दीपक पढ़ लिख कर बड़ा आदमी बन सके दीपक अब नौवी कक्षा में आगया था और उसके एक्साम आने वाले थे दीपक पढ़ने में अच्छा था उसे अच्छे नंबर लाकर पास होना था इसलिए दीनु के सोजाने के बाद दीपक रात में स्ट्रीट लैंप से आने वाली रोशनी में पढ़ाई करता था दीपक की ही क्लास में स्कूल के ट्रस्टी मिस्टर महता का बेटा अरजुन भी पढ़ता था अरजुन दीपक से बहुत चिर्था था ट्रस्टी का बेटा है इसी डर से कुछ टीचर ना चाहते हुए भी अरजुन की जूटी तारीफ करते थे और दीपक को नीचा दिखाने में अरजुन का साथ देते थे सर बताईए ये रेस किसने जीती है आप तो अच्छे से जानते हैं न विनर कौन है हाँ हाँ दीपक तुम इस रेस में हार चुके हो अरजुन तुमसे पहले ही उस लाइन में पहुँच गया था देखा मैं हमेशा जीतूंगा मुझे कोई नहीं आ रा सकता दीपक मायूस होकर क्लास में आ जाता है सर कब तक हम अरजुन से डर कर उसे जूटा विनर बनाते रहेंगे पर कब तक हम ये अत्याचार सहन करते रहेंगे दीपक एक अनाद गरीब स्टुडेंट है दीनु काका ने उसे अपने बेटे की तरह पाल पोस कर बढ़ा किया है और यहां पढ़ा रहे हैं ताकि दीपक बढ़ा होकर अपने पैरों पर खड़ा हो सके पर अरजुन जैसे बच्चे दीपक जैसे होनहार बच्चों को आगे नहीं बढ़ने देते फिलहाल तो हम कुछ नहीं कर सकते मिस नैना हमें सब कुछ वक्त पर छोड़ देना चाहिए एक दिन दूसरे स्कूल के टीचर प्रिंसिपल के साथ सब बच्चों को मिलने आए और वो दीपक की क्लास में गए उन्होंने सब बच्चों से कम्प्यूटर के कुछ सवाल पूछे पर सबसे पहले दीपक ही हाथ खड़ा करता था प्रिंसिपल ने दूसरे स्कूल के टीचर से का प्रिंसिपल सर बिलकुल चुप थे अर्जुन इस बात में अपना अपमान समझता है और दीपक से बदला लेने की योशना बनाता है और मुझे पता है ये स्कूल से कैसे निकलेगा दीपक की परिक्षा आने वाली थी वो परिक्षा के लिए बहुत मेहनत कर रहा था अर्जुन स्कूल के गार्ड को धमका कर अगले दिन होने वाली परिक्षा का पेपर चुरा लेता है और दीपक के स्कूल बैग में रख देता है और चाकर प्रिंसिपल सर को भरका देता है आईए सर मैंने अपनी आखों से दीपक को कलोने वाले एक्जाम पेपर की चोरी करते देखा है अगर आपको यकीन नहीं हो रहा तो आप गार्ड से भी पूछ सकते हैं गार्ड से पूछने की जरूरत नहीं है अभी हम दीपक का बैग चेक कर लेते हैं अरजुन तो पहले ही दीपक के बैग में एक्जाम के पेपर रख चुका था दीपक के बैग में एक्जाम पेपर बिल जाता है सर मुझे नहीं पता ये पेपर मेरे बैग में कैसे आया मैं इसके बारे में कुछ भी नहीं जानता मेरा विश्वास कीजिए सर जाकर दीनों को बुला कर लाओ हमेज इस दीपक जैसे स्टूडेंट को अपने स्कूल में एक सेकंड में नहीं रखना अगर ये इस स्कूल में रहा तो हमारे और भी बच्चे चोर बन सकते है सर मेरा दीपक चोरी नहीं कर सकता ये ऐसा नहीं है मेरा विश्वास कीजिए बाबा मैंने चोरी नहीं की मुझे नहीं पता मेरे बैग में ये पेपर कहां से आया मैं कुछ नहीं सुनूँगा मैंने तुम पर तरस खाकर की चलो अनाद बच्चा पढ़ लिख जाएगा इसलिए इस स्कूल में एडमिशन दिया पर दीनू शायद इस बच्चे में संसकार नहीं आ पाए आखर है तो अनाध ही और तुम भी तो मामुली सफाई वाले हो हमें सब पता है ये गरीब बच्चे चोर ही बनते हैं बड़े स्कूल में पढ़ने की इनकी आउकात नहीं है इसे ले जाओ यहां से वरना मैं पुलिस को बला लूँगा दीनू रोता हुआ दीपक को ले जाने लगता है अरजुन अपनी मकारी पर बहुत खुश था प्रिंसिपल अपने ओफिस में आ जाते हैं तब ही वहां मिस नैना आती है उनके साथ स्कूल के ट्रस्टी यानि की अरजुन के पिता भी ऑफिस में एंट्री करते हैं सर आपको पता भी है आपका बेटा अरजुन अंधकार के रास्ते पर जा रहा है आज उसने दीपक जैसे एक होनार बच्चे पर चोरी का जूटा इंजाम लगा दिया मैं चाहती तो अरजुन को चोरी करते समय भी रंगे हाथों पकड़ सकती थी पर शायद ये चूट जाता क्योंकि उसे घमंड है कि वो स्कूल के ट्रस्टी का बेटा है मैंने उसे चोरी करते हुए सारी रिकॉर्डिंग अपने फोन में कर ली ये देखिए मिस्टर मैता आपका बेटा स्कूल में एक्जाम पेपर चोरी कर रहा है क्या आप चाहते हैं कि वो बुराई के रास्ते पर जाये और एक दिन आपका नाम मिट्टी में मिला दे मैं चाहूं तो इस वीडियो को पूरे स्कूल में दिखा सकती हूं पर आप जानते हैं कि आपकी कितनी बदनामी होगी अर्जुन के पिता बहुत दुखी होते हैं अर्जुन आफिस में आता है वीडियो देखकर वो घबरा जाता है पापा मुझसे गलती हो गई मैं सिर्फ दीपक से बदला लेना चाहता था पापा मुझे माफ कर दो दीपक जैसे हुनहार बच्चे पर छोरी का इलजाम लगाते तुम्हें शर्म नहीं आई तुम्हें अपना बेटा कहते हुए मुझे सच मुझ बहुत शर्मिंदगी महसूस हो रही है मैं तुमसे अब कभी भी बात नहीं करूँगा तुम जैसे चाहो अपनी लाइफ को जी सकते हो अब तुम्हारी मम्मी और मैं तुमसे कोई मतलब नहीं रखेंगे नहीं पापा ऐसा मत करो मैं आपसे और मम्मी से बहुत प्यार करता हूँ मुझे माफ कर दो मुझसे गलती हो गई गलती तो हम सबसे हुई है शायद अरजुन के बिगड़ने में सबसे बड़ा हाथ मेरा है हमने हमिशा अरजुन को गलत करने में बढ़ावा दिया पापा मुझे बस एक बार माफ कर दो अगर माफ़ी मांगनी है तुम इस नेना और दीपक से मांगो अब वही तुम्हें माफ कर सकते है नेना मैं मुझे माफ कर दीजी अब प्लीज ये वीडियो किसी को मत दिखाना नहीं अरजुन बेटा मैं ये वीडियो किसी को नहीं दिखाऊंगी मैं तुम्हारी गुरू हूँ और तुम्हें सही राह पर लाना मेरा फर्ज है अरजुन दीपक से माफ़ी मांगता है इतना कहते ही दीपक अरजुन को गले से लगा लेता है उन दोनों को आपस में गले लगता देख स्कूल का सारा स्टाफ और दीनू बहुत खुश होता है